नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ ग्यारह, रहीम के दोहे। इन दोहों के रचयिता नाम से ही स्पष्ट है कि रहीम जी हैं। कवि रहीम का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना है। आइए हम रहीम के दोहे पढ़ना शुरू करें। कही रहीम संपत्ति सगे, बनत बहुत बहुरीत, विपति कसौटी जे कसे ते सांचे मीत। इस दोहे में कवि रहीम ने क्या बताया है कि जब हमारे पास धन होता है तब हमारे कई मित्र होते हैं। तो धन के कारण जो मित्र हमारे पास होते हैं उनके बारे में बताया गया है और सच्चे मित्र की क्या विशेषता है उन्होंने ये बताया है कि सच्चे मित्र की क्या विशेषता होती है। कही रहीम संपत्ति सगे, सगे मतलब अपने, बनत बहुत बहुरीत, रीत मतलब तरीके से, बहु मतलब बहुत, विपत्ति कसौटी जे कसे, विपत्ति का अर्थ है विपत्ति मतलब संकट, तेई सांचे मीत, मीत का अर्थ है यहाँ दोस्त, मित्र, सखा। कवि रहीम कहते हैं कि जब हमारे पास संपत्ति होती है, बनत बहुत बहुरीत, तो हमारे पास जब संपत्ति होती है तो कई तरीके से, बनत बहुत बहुरीत, कई तरीके से हमसे लोग दोस्ती करना चाहते हैं, हमारा सगा बनना चाहते हैं। कही रहीम संपत्ति सगे, जब हमारे पास संपत्ति होती है तो कई लोग हमारे पास कई तरीके से अपना सगा बनना चाहते हैं, हम लोग के अपने मित्र बनना चाहते हैं। लेकिन विपत्ति कसौटी जे कसे तेई सांचे मीत। कवि का कहना है कि सच्चा मित्र कौन है? जो विपत्ति के समय हमारा साथ देता है। तो सच्चे मित्र की क्या विशेषता है कि सच्चा मित्र वही है जो विपत्ति के समय, संकट के समय हमारा साथ दे। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आइए अगला दोहा पढ़ें। जाल परे जल जात बही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तऊ न छाड़ती छोह। यहाँ इस दोहे में मछली का जल के प्रति जो प्रेम है, जो लगाव है, उसे रहीम जी ने बताया है। जाल का अर्थ है जो मछली पकड़ने के लिए जाल फेंकते हैं हम पानी में, वो परे मतलब अलग होना। जल जात बही, बही मतलब बह जाना। तजी मीनन को मोह, तजी मतलब त्याग देना, मीनन का मतलब है मछली, और रहीमन मछली नीर को, यहाँ मछली का अर्थ है मछली। तो यहाँ मछली को दो प्रकार से बोला गया है, एक मीन और दूसरा मछली। नीर को ऊपर में आपने देखा जल दिया हुआ है और नीचे वाली लाइन में नीर, अर्थात जल का पर्यायवाची नीर। तऊ न छाड़ती छो, छाड़ती मतलब छोड़ना, तऊ मतलब तब भी।
इस दोहे में कवि रहीम ने मछली का जल के प्रति प्रेम बताया है। जाल परे जल जात बही। जब मछली पकड़ने के लिए जल में जाल फेंका जाता है तो जल जाल से अलग हो जाता है, अर्थात मछली जाल में फंस जाती है, लेकिन पानी क्या होता है, वह जाल से अलग हो जाता है, वह मछली से अलग हो जाता है। पानी मछली को पकड़े हुए तो नहीं रहता। तो जैसे ही जाल हम फेंकते हैं तो जल क्या कर जाता है, बह जाता है, मछली से अलग हो जाता है। तजी मीनन को मोह, वो मछली का अपने प्रति जो मोह रहता है वो त्याग देता है। मछली के प्रति जल का जो मोह है वह त्याग देता है। तजी मतलब त्यागना। क्या होता है, पहले लाइन का अर्थ देखिए फिर से। जाल परे जल जात बही, तजी मीनन को मोह। जब जाल को जल में फेंका जाता है, पानी में फेंका जाता है, तो पानी जल मछली से अलग हो जाती है और वह मछली से अपना मोह छोड़ देती है, लगाव छोड़ देती है। रहीमन मछली नीर को तऊ न छाड़ती छो। लेकिन मछली क्या करती है, रहीम जी कहते हैं कि मछली फिर भी अपना नीर के प्रति, पानी के प्रति तब भी अपना छोह अर्थात मोह नहीं छोड़ती है। क्यों? क्योंकि जैसे ही मछली को जल से अलग किया जाता है वैसे ही मछली अपना प्राण त्याग देती है। वह जल के बिना नहीं रह पाती, वह जल से अलग होके अत्यंत दुखी हो जाती है, अर्थात वह तुरंत अपना प्राण त्याग देती है। आइए आगे देखें। तरवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति सचही सुजान। कठिन शब्दों के अर्थ, तरुवर का अर्थ है पेड़, फल का अर्थ आप जानते होंगे फ्रूट, फल, नहीं खाता है, नहीं खाता है। सरोवर का अर्थ है तालाब, पियत का अर्थ है पीना, पान का अर्थ है पानी, पर काज दूसरों के कार्य, हित मतलब भलाई, सच ही संचय करना, इकट्ठा करना, सुजान का अर्थ है सज्जन व्यक्ति, भले व्यक्ति। यहाँ भले व्यक्ति की क्या विशेषता होती है, भले व्यक्ति का क्या गुण होता है, इस बारे में बताया गया है। तरुवर फल नहीं खात है, आप सभी जानते होंगे कि पेड़ अपना फल स्वयं नहीं खाता। सरवर पियत न पान, और तालाब अपना पानी स्वयं नहीं पीती। कही रहीम पर काज हित, रहीम कहते हैं दूसरों की भलाई के लिए, पर काज हित दूसरों की भलाई के लिए, संपत्ति सच ही सुजान, जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो अपना संपत्ति का संचय दूसरों की भलाई के लिए करते हैं। ये था आपका रहीम के दोहे। अगले भाग में हम फिर से पढ़ेंगे।